एक्चुअली 2022 में शार्क टैंक के बाद uh, मैंने अपना घर शिफ्ट कर लिया। तुम लोगों को मालूम ही है मैं अभी अलग जगह पे रहता हूँ। I was trying to build something and मैं अपनी एक लाइफ बनाने की कोशिश कर रहा था मम्मी पापा के साथ, सिस्टर के साथ एंड ऑब्वियसली मेरी personal life, that is my love life. अब उसमें क्या हो गया, गलत इंसान से प्यार हो गया एंड उस चीज़ की वजह से मैं काफ़ी काफ़ी ज़्यादा परेशान था। मैंने कभी इसके बारे में बात नहीं की किसी से एंड मुझे कोई रिग्रेट नहीं है। अ, जो भी हुआ ठीक है, ये सोल एंड सोल मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये मेरा अ, खुद की ये चीज़ है जो मैं झेली लाइफ में। अब क्या हो रहा है, उससे निकलते निकलते मुझे बहुत वक्त लग गया। अ, बहुत बड़ा झटका था मेरे लिए, अ, मेरी फैमिली के लिए भी। एंड वो एक ऐसा टाइम था जब अ, मेरी तबीयत बहुत ख़राब हो गई। मुझे मुझे डायबिटीज़ का इशू हो गया, मुझे थायराइड का प्रॉब्लम हो गया। मेरा वज़न बहुत बढ़ चुका था भाई लोग, बहुत। मतलब 2023 की बात है ये। मेरी ऐसी हालत ख़राब थी कि मतलब डॉक्टर ने मेरे को बोला कि अगर तूने अपनी हेल्थ का ध्यान नहीं गया दिया तो तू गया भाई, खलास है तू। तो मैंने अपनी हेल्थ पे ध्यान देना शुरू किया और अच्छे से मैंने अपनी हेल्थ का ध्यान दिया एंड उस उस अम, क्या बोलते हैं, उस फेज से निकलते निकलते मैं अभी भी ना घबरा रहा हूँ, बात करते करते ना घबरा रहा हूँ आप लोगों से। अ, उस फेज से निकलते निकलते मुझे बहुत वक्त लग गया and I am so sorry guys. मैं बस यही कहूँगा, I am so sorry कि मैं गायब हो गया। I am so sorry कि मैं आप लोगों से दूर चले गया एंड अपनी पर्सनल लाइफ बिल्ड करने के चक्कर में। मुझे जितना प्यार इस चैनल से है, मुझे और किसी चीज़ से नहीं है। आपको पता है आपके लाइफ में अगर आप कुछ गलती करते हो, दोस्तों दोस्तों के साथ कुछ गलती हो जाती है तो आप कैसे दोस्तों से स्पेस ले लेते हो, आप दोस्तों से मिलते नहीं हो, क्योंकि आपको मालूम है आप दोस्तों से मिलोगे तो आपको एक एक शर्म आएगी उनको फेस करने में। मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ, मुझे आप लोगों को फेस करने में शर्म आ रही थी, लेकिन आज अ, नहीं भाई, ये लोग कोई प्रैंक नहीं है भाई, ये कोई प्रैंक नहीं है, ये कोई प्रैंक नहीं है, ये सच है जो मैं बताना चाहता था। मुझे आप लोगों की बहुत याद आ रही है and I just want to thank you each and every one of you कि इतने टाइम आप लोग मेरे साथ रहे, आप लोगों ने मुझे इतना सारा प्यार दिया एंड मैं बस माफ़ी मांगना चाहता हूँ यार, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो प्लीज़ यार। मुझे और कुछ नहीं चाहिए, मेरे को कोई सिंपैथी नहीं चाहिए यार। मेरे को, मैं, मेरे को आप लोग जो ये कह रहे हो ना, मुझे बुरा नहीं, I am sorry that I was गायब एंड मुझे और कुछ नहीं चाहिए यार, मुझे बस, मुझे माफ़ कर दो। मैं आप लोग को फॉर ग्रांटेड नहीं लेता हूँ, प्लीज़ ये कभी मत सोचना। मैं आप लोग को बहुत मिस कर रहा हूँ एंड आप लोगों के कमेंट्स देख के मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। आज ये दिल खोल के जो मैं बात कर रहा हूँ ना, मुझे इतना अच्छा लग रहा है। नहीं तो हमेशा मैं मस्ती मजाक में करता हूँ, मस्ती करता हूँ, क्या करता हूँ ये सब। बट भाई लोग, मेरे पास एक खुशखबरी है। नहीं, वीडियो को टाइम है, झूठ नहीं बोलूँगा, लेकिन मैं जब इस फेज़ में था, इस फेज़ से निकल के मैंने सबसे पहले अपनी हेल्थ का ध्यान दिया एंड मेरी, मेरी हेल्थ, अ, बहुत ख़राब हो गई थी गाइस, मतलब मुझे अस्थमा का भी प्रॉब्लम था। तो मैंने बोला कि अब तो मुझे लड़ना है अपने इस बॉडी से, अपने, और मेरा वज़न हो चुका था एक सौ तीस, one thirty K Gs by the way. जी हाँ, मैं आपको दिखाऊंगा वो फ़ोटो, मैं आपको दिखाऊंगा मेरा इतना वज़न बढ़ गया था। घर बैठे बैठे खाना, उस मालूम है ना जब मूड ख़राब रहता है तो आप उस फेज़ में चले जाते हो कि आपको कुछ समझ नहीं आता। मम्मी पापा से बात नहीं होती थी, मैं अकेले रूम में, इधर रूम में बंद रहता था और मैं पार्टी नहीं करता, कुछ नहीं, रूम में बैठ के कैद। एक दिन इसके बारे में ना डिटेल में मैं आपको और बताऊंगा मेरे साथ क्या-क्या हुआ। सॉरी यार, I am sorry, I am sorry that I made you all feel कि, uh, कि I don't care for you guys, I don't care for your love. आज भी, आज भी जब मुझे आप लोग गाली मारते हो, बी के एल वीडियो कब आएगा, मुझे बड़ी खुशी होती है, क्योंकि अगर आप मुझे गाली मार रहे हो मेरे वीडियो के लिए, मतलब आप वेट कर रहे हो, और दुनिया में इससे लकी इंसान कौन होगा कि उसके फैंस उसे गाली मार रहे हैं कि तेरा वीडियो कब आएगा। <laughs> ऐसे भी, ऐसे भी मैसेजेस आते हैं एंड मुझे बुरा नहीं लगता है, मुझे बुरा नहीं लगता जब आप लोग गाली देते हो, मुझे बुरा नहीं लगता जब आप मुझे कहते हो कि, अ, हरामखोर वीडियो कब आएगी, गाली दे के जो भी आप लोग कहते हो मुझे अच्छा लगता है। मैं बहुत लकी फील करता हूँ। मुझे कोई भी ये कहता है ना कि यार आशु तेरे को डर नहीं लगता है लोग इतना गाली दे रहे हैं, मैं बोला जिस दिन वो मुझे गाली देना बंद कर देंगे ना, जिस दिन वो मुझे पूछना बंद कर देंगे ना, उस दिन डरूंगा मैं। तो thank you, I am very happy to have all of you, all of you. December 2014 मेरे बर्थडे पे मैंने चैनल चालू किया था, मेरा पहला वीडियो था। एंड टेक्निकली जुलाई 2014 में मैंने अपना करियर चालू किया था। इट्स ऑलमोस्ट 10 ईयर्स, मुझे 10 साल हो गए इस करियर में। लास्ट 2 साल ढीले गए, आई नो। एंड, uh, मैंने आपको बताया ना कि जब मैं उस फेज़ में था तो उसी फेज़ में मैंने सस्ता बिग बॉस 2 बनाया था, याद है आपको वो वीडियो? एंड जब वो मैंने वीडियो डाला, मुझे रियलाइज़ हुआ आप लोग को वीडियो नहीं अच्छा लगा, आप लोग को वीडियो नहीं अच्छा लगा, मुझे मालूम है। एंड इसमें कोई शर्म की बात नहीं है ये एक्सेप्ट करने में कि वो वीडियो अच्छा नहीं था, आप लोग को नहीं अच्छा लगा, आप पूरी तरह से डिसअपॉइंट हो गए। और आज मैं ये डंके की चोट पे कहता हूँ कि हाँ, मैंने उसमें अपनी जान नहीं डाली, मैंने, आ, मैंने उसमें अपना पूरा 100% नहीं दिया था। एंड, uh, हाँ, वो दिख जाता है, I know. फिर, अ, लेटर ऑन ऐसा हुआ, सस्ता बिग बॉस को काफ़ी लोगों ने पसंद किया, लेकिन जब वो इनिशियली आया था ना, मुझे याद है आप लोग को नहीं अच्छा लगा। अ, एंड वो चीज़ ना मुझे, मुझे बुरी नहीं लगी। मैंने उस चीज़ के लिए ना एक ही चीज़ सोची कि क्या पब्लिक को नहीं अच्छा लगा है ना, मैं पब्लिक की सुनूंगा। और तभी मैंने होली का वीडियो बनाया था, याद है आपको? वो होली का वीडियो प्योरली आप लोगों के लिए था, प्योरली लाइक वो ओल्ड होता है ना, एकदम ओल्ड स्टाइल, एंड उसको आपने बहुत प्यार दिया। इसीलिए वो सस्ता बिग बॉस पे जो आपका क्रिटिकल रिसेप्शन था, वो जो, एंड देखो यार, मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ जो अननेसेसरी हेट करते हैं, मैं अपने फैंस की बात कर रहा हूँ, मैं अपने फैंस की बात कर रहा हूँ, तुम लोगों की। तुम लोग को अगर कोई चीज़ जेन्युइनली अच्छी नहीं लगती और तुम लोग मेरे को बोलते हो, I am going to take it. मैं हमेशा, अब मैंने अपना करियर ही उस चीज़ पे बनाया, अगर कुछ नहीं समझ आ रहा है तो नहीं समझ आ रहा है, बात ख़त्म। अ, ऐसा गली गली क्रिकेट गली गली के टाइम भी हुआ था, ऑल दो आज, आज के टाइम पे वो मेरा सबसे सक्सेसफुल वीडियो है लाइफ का, सबसे इम्पोर्टेंट, मतलब हमारे यहाँ ऐसा।
आज के टाइम पे वो मेरा सबसे सक्सेसफुल वीडियो है लाइफ का, सबसे इम्पोर्टेंट, मतलब वो हमारे यहाँ ऐसा ही होता है वाला मीम उसी में से आया था। तो, अम, हुआ ऐसा, तो मैंने आपका जो क्रिटिसिज्म था, एंड आप कितना भी पब्लिक, पब्लिक अगर आपको कुछ कह रही है ना, आप वो चीज़ नहीं छुप, छुप नहीं सकते आप उससे, आप खुद को झूठ बोल नहीं सकते। अगर आप खुद को झूठ बोल रहे हो तो आपसे बड़ा कोई नहीं है। तो मैंने वही किया, मैंने, मैंने झूठ नहीं बोला, मैंने आप लोग का क्रिटिसिज्म दिल पे लिया एंड मैंने अपने आप को प्रॉमिस किया कि मैं अगला जो भी बनाऊंगा इतनी मेहनत करूंगा उसमें, इतनी गांड फाड़ मेहनत करूंगा कि अब एक भी स्टोन, I am, मतलब बोलते हैं ना, एक भी चीज मैं मिस, मैं, मैं फॉर ग्रांटेड नहीं लूंगा। एंड वही हुआ है, मैं कुछ बना रहा हूं आप लोगों के लिए। एंड, uh, मेरे को पिछले अक्टूबर से, पिछले ही अक्टूबर से हमने ये कहानी लिखना शुरू की थी, क्योंकि, अ, मैं जो होली के बाद मेरी जो तबीयत ख़राब हुई थी, होली से लेके अक्टूबर तक मैं अपनी तबीयत का ध्यान दे रहा था, फैमिली का ध्यान दे रहा था। अ, ये एक ऐसा आइडिया था मेरे दिमाग में जो मैंने सालों पहले कुणाल को, जादू को बोला था। एंड जब मैंने ये आइडिया सुनाया था, सब लोगों ने मेरे को बोला था तू पागल हो गया है, तेरे को ये बनाना है। एंड मैंने बोला नहीं यार, ये बनाने के लिए ही तो मैंने ये चैनल खोला था, मुझे ऐसा लगता है। और, अ, ये कहानी मैंने आप लोगों के लिए लिखी है एंड इसमें बहुत मेहनत की है। ये रही वो स्क्रिप्ट, नाम नहीं दिखा सकता मैं, नाम ओके, मेरे को टाइटल नहीं रिवील करना है आप लोगों को। ये देखो, हाँ, रिटन बाय ashish chanchlani, देख सकते हो। हमने तीन महीना मैंने अपने टीममेट्स के साथ ये स्क्रिप्ट लिखी है। अ, ये स्क्रिप्ट मेरे दिल के बहुत करीब है, बहुत करीब है। एंड, uh, इसको बनाते बनाते बहुत बहुत गांड फट गई है, um, क्योंकि इसमें कुछ ऐसा है जिसके लिए एक पर्टिकुलर सीजन में आप शूट कर सकते हो। एंड, uh, जब हमने वो शूट किया था बारिश पड़ गई <laughs> एंड हमारी हालत ख़राब हो गई एंड टाइम लग रहा है उसको बनने में। लेकिन मेरा वादा है आप लोगों से, ये चीज़ पे मैंने इतनी मेहनत की है ना, इतनी मेहनत की है, एंड इसमें मैं ही नहीं हूँ, उसमें बहुत सारे कैरेक्टर्स और भी है। And, uh, I just want support from all of you guys. Uh, मैंने अपना सब कुछ लगा दिया है, मैंने जो भी पैसे कमाए थे मैंने सब इसमें लगा दिए है। एंड मुझे नहीं मालूम इसके आगे लाइफ मुझे कहाँ लेके जाएगी, किधर लेके जाएगी, लेकिन मैं इतना आपको प्रॉमिस करता हूँ, दिल, मेरा दिल है इसमें पूरा।
मेरा दिल है। जो गलती मैंने पिछली बार की थी ना, जो आप लोगों ने मेरे को कहा था, आप लोगों के ये स्क्रिप्ट जो बनी है ना, ये आप लोगों के प्यार और क्रिटिसिज्म की वजह से बनी है। ये बात हमेशा याद रखना, this is you guys not me. And ये this is a love letter to all each and every ACVian out there. अभी मैं आप लोगों को कमेंट्स पढ़ रहा हूँ। रिलीज़ डेट मैं नहीं बता सकता हूँ, पर टाइम लगेगा, मैं आपको जेन्युइनली बोल रहा हूँ, क्योंकि, अ, वीडियो के और भी पोर्शन शूट करना बाकी है। इधर बॉम्बे में बारिश बंद चालू बंद चालू हो रही है, हम निकलने की कोशिश कर रहे हैं। I think twenty percent shoot बचा हुआ है और, और, अ, जब आप इसको एक साथ देखोगे तो आपको रियलाइज़ होगा हम लोगों ने क्या बनाया है। एंड, अ, टाइम तो लगेगा। Please show one of the line. Oh opening, opening बताओ क्या? ओपनिंग पढ़ोगे? मैं कैरेक्टर के नाम नहीं लूंगा। नहीं, ऐसे कैसे बता दूंगा मैं, ऐसे कैसे बता दूंगा। और, अ, मुझे भी आप लोगों को देखकर बहुत अच्छा लगा। जेयूर गेमिंग ने लिखा है thank you, मुझे बहुत खुशी हो रही है आप लोगों से बात करके, बहुत अच्छा लग रहा है। अ, एंड, अ, अच्छा लग रहा है। कितनी लंबी वीडियो होगी? काफ़ी लंबी वीडियो होगी, लेकिन कितने वीडियो हो गए मैं तो ये नहीं बता सकता हूँ। और, अ, इस प्रोजेक्ट का जो एंड होगा, जो एंड होगा लास्ट के मोमेंट्स, वो कुछ अलग ही बनाया हम लोगों ने। अलग मतलब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि अरे क्या बनाया हम लोगों ने, नहीं, नहीं, कुछ एक न्यू चीज़ की है। उम्मीद है कि आपको अच्छी लगे। एंड मेहनत की है गाइस, तीन महीने से जादू, मैं, कुणाल, सिमरन और भी लोग हैं, मैं नाम नहीं ले सकता हूँ, लेकिन इतने लोग, करीबन डेढ़ सौ लोग इस प्रोजेक्ट पे मेरे अंडर थे। ओ बाय the way guys, मैंने स्क्रिप्ट लिखी है, मैं ही डायरेक्ट कर रहा हूँ इसे एंड मैं ही प्रोड्यूस कर रहा हूँ। उम्मीद है मैं अकेला नहीं देखूँ इसे। <laughs> Written by me, screen play मैंने लिखा है। ऑब्वियसली, अ, बहुत सारे लोग और भी जुड़े हुए थे स्टोरी टेलिंग में और पैच वर्क के लिए स्क्रिप्ट में। अ, ग्रिशी था, ग्रिशिम नावानी, अ, और भी लोग थे, जशु था, कुणाल था। अ, लेकिन ये स्टोरी, ये स्क्रीन प्ले, अ, पूरा is my baby. ये मैंने कॉलेज टाइम में ये आइडिया सोचा था एंड मैं इतना प्रॉमिस करता हूँ, ये पहले तो हमारे कंट्री में एक्सप्लोर नहीं किया गया टॉपिक, मज़ा आएगा। और, अ, है आप लोग के टाइप का है, न्यू स्टोरी है, न्यू कैरेक्टर्स है एंड ये आप लोगों के लिए। This is, uh, you guys. Topic क्या है? हॉरर कॉमेडी गाइस। अभी तक तो आपको पता चल जाना चाहिए था, मैंने shorts डाला था, हॉरर कॉमेडी है। फैमिली फ्रेंडली मैं कैसे समझाऊं, जितनी बकचोदी लॉन्डो में होनी चाहिए उतनी है, लेकिन ओवर द टॉप भी नहीं है गालियां इसमें। आप समझ रहे हो? ऐसा मतलब आप हर, हर जगह गाली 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 नहीं, अभी, अभी हम लोग वो अवॉइड ही करते हैं, ठीक है। जितना सेंटेंस में निकल जाती है, मस्ती मजाक में निकल जाती है, उतनी ही है। और, अ, यार मेरे को तुम लोग से बात करनी है यार। Bro it will come in 2024। I am trying my best, I am trying my best. मैं कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि इसमें बहुत, अ, पोस्ट का बहुत काम है। पोस्ट मतलब एडिटिंग का बहुत काम है यार। फिलहाल के लिए तुम लोग इसको ACV 159 बोल सकते हो। बताओ अभी मैं तुम लोग के लिए क्या कर सकता हूँ। मैं ये वेट में, ये जो वेट है, जब तक मैं ये, मैं आप लोगों से ही बात करना चाहता था कि जब तक ये जितना सेंटेंस में निकल जाती है, मस्ती मजाक में निकल जाती है, I am trying. Are you feeling now after that phase? भाई लोग यार, अ, थोड़ा लड़के लोग समझेंगे ये, जब एक सेल्फ रिस्पेक्ट पे आपकी आ जाती है ना बात, जब आपका सेल्फ रिस्पेक्ट हर्ट होता है ना, तब हम लौंडों का जो दिल टूटता है, उसकी जो आवाज़ गूंजती है ना, वो इस दुनिया में सबसे, अ, हाई फ्रीक्वेंसी वाली आवाज़ रहती है। अ, वही हुआ मेरे साथ। अभी कुछ दिनों से जब से मैंने अपना वज़न कम किया है, मैंने अपने हेल्थ का ध्यान दिया है, मुझे अच्छा लग रहा है। और मैंने जो ये अपना वज़न कम किया है, ये मेरे लिए, मैंने अपनी हेल्थ के लिए किया था। अ, तो लोगों को लग रहा था अरे ये कर रहा है, वो कर रहा है, ये प्रोजेक्ट, ऑल्दो मुझे बहुत प्रोजेक्ट्स के ऑफर आए, एंड आप लोग को बता नहीं सकता हूँ भाई लोग, लास्ट 6 मंथ्स में मुझे जो जो चीज़ों के ऑफर आए, मूवीज़, वेब शोज़, मैंने सब छोड़ के इस पे ध्यान दिया है। इसके बाद देखेंगे मैं कर लूँगा कुछ ना कुछ, लेकिन ये जो मैंने किया है ये आप लोगों के लिए किया है। मैंने सब कुछ त्याग दिया है, मेरी पूरी तपस्या इस प्रोजेक्ट में है, ACV 159। हाल फिलहाल के लिए तुम लोग इसको ACV 159 बोल सकते हो। बताओ अभी मैं तुम लोग के लिए क्या कर सकता हूँ। मैं ये वेट में, ये जो वेट है, जब तक मैं ये, मैं आप लोगों से ही बात करना चाहता था कि जब तक ये इसका पोस्ट चल रहा है एंड इसकी शूटिंग चले, ये ख़त्म हो, मैं क्या कर सकता हूँ आप लोगों के लिए जिससे you know आप लोग एंटरटेन हो। उस, उस लंबे इंतज़ार का क्या करें, मैं क्या करूँ? एक गाली ओल्ड वाली स्टाइल में, यार तुम लोगों को मालूम है ना अभी ओल्ड वाली स्टाइल वाला कंटेंट नहीं चलता है। अच्छा पुराना कौन सा वीडियो है जिसका तुमको सीक्वल चाहिए, तो शायद मे बी मैं इस प्रोजेक्ट के बाद उस पे जाऊं।
किस सीज़न की शूटिंग है भाई? ये मोस्टली नवंबर, नवंबर में पोस्ट दिवाली, क्योंकि जहाँ हमको शूट करना है अभी अभी अ, अ, गणेश चतुर्थी की वजह से बहुत जगहों पे विसर्जन हुए थे, तो we have to shoot near lakes, तो हम लेक्स का वेट कर रहे हैं। और बारिश इतनी पड़ रही है ना कि शूटिंग बहुत मतलब इम्पॉसिबल हो रही है। अच्छा मेरे को बताओ कौन सी ऐसी वीडियो है जिसका आपका सीक्वल चाहिए? गली cricket, shark tank, tuition classes. मैं देख रहा हूँ, मैं आप लोगों के रोमांटिक सीन्स है नहीं दोस्तों, इसमें कुछ रोमांस नहीं है। जो मेरा प्रोजेक्ट है इसमें कोई रोमांस नहीं है, सॉरी, रोमांस वाला बाद में बनाएंगे। यार मैं ओटीपी के बड़े कमेंट देख रहा हूँ, तुम लोग को ओटीपी बहुत पसंद है क्या? मुझे ऐसा क्यों लगता है ओटीपी सिर्फ मुझे ही पसंद है? मुझे ऐसा फीलिंग थी मेरे, मेरे दिल के करीब, अगर तुम लोग चैनल पे अगर मेरे से पूछोगे, अ, मेरे सबसे करीब अगर दिल के कोई प्रोजेक्ट है वो ओटीपी है, क्योंकि यार वो, वो कोई टाइप्स नहीं है, आप समझ रहे हो, वो, वो एक <laughs> स्टोरी है जो हमने लिखी थी, हमारे कैरेक्टर्स थे। तो जब आप कुछ ओरिजिनल स्टोरी लिखते हो ना, एंड अगर वो पब्लिक के साथ कनेक्ट करती है तो वो आपके लिए हमेशा फेवरेट हो जाती है। And OTP is the reason हम ये ACV 159 बना पाए हैं। ओटीपी की वजह से हमें हिम्मत आई थी। तो आपको ओटीपी पसंद है क्या बहुत? मैं पढ़ रहा हूँ। थैंक यू भाई लोग, thank you. Tuition classes obviously is my most viewed video on the channel. तो भाई लोग कौन सा ओटीपी 1 पसंद है, 2 पसंद है आप लोगों को? 1 पसंद है, 2 पसंद है? मैं वही पढ़ रहा हूँ। 1, 2, 2, both. Thank you so much. I think आप लोगों को 2 ज़्यादा पसंद है ना, इसीलिए शायद, अ, आपको मज़ा आ गया था। I am glad, I am glad आपको पसंद है। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि ओटीपी के यूनिवर्स को भी मैं आगे लेके जाऊं। एंड, uh, जब तक मैं कुछ अच्छा नहीं बनाऊंगा ना गाइज, मैं नहीं लेके आऊँगा। अभी जो मैंने सस्ता बिग बॉस में गलती की ना, और, uh, मैंने आप लोगों को जो मुझे ऐसा फील हुआ, uh, कि मैंने बोलते हैं ना वो फॉर ग्रांटेड ले लिया, मुझे और मेहनत करनी चाहिए थी। मेहनत की थी, लेकिन जब आपको कोई चीज़ नहीं पसंद आती है ना, मैं फिर पीछे जाके ये सोचता हूँ कि नहीं यार अभी मेहनत करनी है, अभी, अभी एक एक, एक एक सीन, एक एक डायलॉग मैं जान लगा दूंगा, मैं 100 बार बैठूंगा उस पर। लेकिन यार मुझसे सब पूछ रहे ताज़ा खबर सीज़न 2 देखा? भाई लोग ऑब्वियसली देखा यार, ऑब्वियसली देखा, भाई का शो है, मेरे जिगरी यार का शो है, कैसे नहीं देखूंगा मैं। तुम लोग से पहले ही मेरे को बहुत आइडिया था और मैं क्या बोलूँ भाई के लिए, what he has done nobody can. And, uh, मैं तो सरप्राइज भी नहीं ऑनेस्टली, मतलब ही इज़ ऑलवेज केपेबल और वो इससे कहीं ज़्यादा केपेबल है, ये तो कुछ भी नहीं है। एंड, uh, जब उसका सक्सेस हुआ, मेरा तो था ऐसा <laughs> ये तो होना ही था, I mean like come on, अभी नहीं तो कल। So I am very happy for him, I am very proud of him, I, I love him as a human being. He deserves everything in this world, but as an artist he is getting what he deserves. But what a guy, बहुत प्यारा लड़का है वो यार, भगवान, भगवान का बच्चा, भगवान के बच्चे होते हैं ना कुछ, भुवन उनमें से एक है। आ, अच्छा गाइस, अभी मुझे एक बात बताओ, मेरे को सपोर्ट करोगे तुम लोग मैं जब ये सीरीज़ लेके आऊँगा? मैंने अपनी दिल, मैंने अपना जान लगा दिया है, मुझे बस आप लोग का सपोर्ट चाहिए यार, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, मेरे को आप लोगों से कुछ नहीं चाहिए। मैंने अपना सब कुछ लगा दिया है इसमें और मैं इसे कुछ ज़्यादा, मैं, मैं इसे कुछ कमाने नहीं वाला हूँ, इसे कुछ कमाने नहीं वाला हूँ। अगर मैं कुछ कमाने वाला हूँ तो मेरे को बस, मेरे को चाहिए आप लोग देखो और एंजॉय करो, मेरे को और कुछ नहीं चाहिए। I swear on anyone in my family, मेरी फैमिली में किसी को भी उठा के आप कसम, मतलब जो है, मुझे बस चाहिए मेरी जनता देखे, एंजॉय करे, ठीक है। तो आप लोग प्लीज़ मुझे सपोर्ट करोगे मेरे इस प्रोजेक्ट के लिए, ACV 159 guys. और, अ, जिन्होंने नहीं देखा, shorts में आप देख सकते हो, shorts में रिसेंटली अपलोडेड में मैंने इसका एक छोटा सा टीजर भी बनाया था आप लोगों के लिए। वो भी मैंने पीयर प्रेशर में डाला था क्योंकि लोग मुझे पूछ रहे थे क्या भाई आप तो गुम ही हो गए हो, ऑडियंस की केयर नहीं है। ऐसा नहीं है। अम, प्रॉब्लम ये है कि उसको बनते बनते टाइम लग रहा है। जब भी आएगा आप समझ जाओगे क्यों इतना टाइम लगा है। छोटी छोटी डिटेल्स गाइस, छोटी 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 छोटी, वो एक ऐसा जॉनरा है जो ऐसे लिमिटेड बजट में बनाना, मतलब ऐसा, अ, दो धारी तलवार लेके चलना है दोस्तों। तो वही है हम लोग, और मैं यार, मैं कौन सा बड़ा प्रोडक्शन हाउस हूँ कोई, मैं कोई बॉलीवुड में प्रोडक्शन हाउस तो हूँ नहीं कि इधर से फाइनेंसर उठाया उधर से फाइनेंसर उठाया। मेरे को बस यार, अ, प्यार देना यार, एंजॉय करना एंड, अ, ऐसा समझना तुम लोग में से ही एक लड़का है जिसने ये बनाया, ठीक है। Can we get that series before G T A 6? 100 टका भाई, <laughs> ये भी कोई बात है, ऑब्वियसली आ जाएगा। How long is the video? Half hour, half hour जो आएगा। अभी मैं इससे ज़्यादा डिटेल नहीं दे सकता हूँ, लेकिन हाफ आवर कोई आधा घंटा चलेगा, कम करूँ मैं आधे घंटे से कम करूँ ज़्यादा करूँ? बोलो बोलो आप लोग बोलो, मैं सुन रहा हूँ आपको। नहीं नहीं, ये मत सोचना, अ, कि, कि इतना टाइम वेट करा के बस मतलब थोड़ा सा दे के भाग जाऊंगा, ये मत सोचना। आएगा आधा घंटा गाइस या उससे ज़्यादा।
ज़्यादा चाहिए तुम लोगों को, मेरे को लगा तुम लोग को आधे घंटे के ऊपर का पकता है। अरे यार तुम लोग सब रील्स देखते हो, shorts देखते हो, मेरे को एक बात बताओ, रील्स देखते हो, shorts देखते हो, उसका तुम्हारा अटेंशन स्पैन तो बहुत कम हो गया है, फिर कैसे तुम लोग एक घंटे का देखोगे? More than thirty minutes, okay मैं थर्टी वन, थर्टी वन या थर्टी टू मिनट्स का <laughs> बनाता हूँ। भाई लोग मेरे को, मैं ऑलमोस्ट इमोशनल हूँ आज तुम लोग से बात करके। मैंने इतना ओपनली कभी बात नहीं किया है, कभी नहीं। एक फ़िल्टर लगा के ही आता था मैं हमेशा। एंड आज दोस्तों अच्छा लगा बात करके तुम लोगों से। तुम्हारे कमेंट्स देख के ना मेरे को ऐसा लग रहा है तुम लोग हो साथ यार, बहुत इंपॉर्टेंट था मेरे लिए ये तुम लोग से बात करना, इस चैनल पे आना, मुझे बढ़िया बढ़िया लग रहा है यार। ACV one five nine का यूनिवर्स बनेगा, बिल्कुल बन सकता है, क्यों नहीं बन सकता है, सौ टका बन सकता है। आप लोग जो चाहो। व्लॉग्स नहीं डाल सकता हूँ ना मेरी जान, तुम लोग को चाहिए मैं व्लॉग्स डालूं? व्लॉग्स मेरा है ही नहीं यार, व्लॉग्स के लिए तो दिग्गजबाज लोग बैठे हैं, ठीक है, गौरव भाई हो गए, सौरभ हो गया, ये लोग किल कर रहे हैं यार व्लॉग्स में, मैं क्यों व्लॉग्स बनाऊँ? फिर आप लोग बोलोगे मैं स्ट्रीम करूँ, स्ट्रीम में यार ये समय, अर्पित, तन्मय क्या क्या मचा रहे, वो मेरी चीज़ ही नहीं है, मेरी जो चीज़ है मैं वो बना रहा हूँ। तब तक मैं सोच रहा हूँ रील्स वील्स पे आप लोग को एंटरटेन करता रहूँ तब तक। But I can assure you, मैं आप सबको मैं वादा कर रहा हूँ, पूरी मेहनत चल रही है, हम लगे हुए हैं। मैं ये लाइव भी इसीलिए किया, मेरे को मेरे को आप लोगों से बात करना था, मुझे बस आप लोगों का सपोर्ट चाहिए था। एंड आप लोग आओगे ना देखने, uh, इतने साल मैंने आपको एंटरटेन किया है, अभी मैं वापस एंटरटेन करना चाहता हूँ। मेरी बस यही रिक्वेस्ट है, आ जाना यार देखने चैनल पे, प्लीज़ सपोर्ट करना। ऐसा नहीं होना चाहिए कि वीडियो आ रहा है और आप, आप सोच रहे हो नहीं यार मेरे को उसका नहीं देखना। मेरे से नाराज़ मत होना दोस्तों, प्लीज़ नाराज़ मत होना। आप लोग का ही अपना हूँ और अपना समझ के माफ़ कर देना। मेरे को वो दोस्त समझना जो एक बुरे फेज से चलेगा एंड वो फेज से बाहर निकल के वापस तुम लोग के पास आया है वो दोस्त, एंड वो तुमको अपनी सिचुएशन समझा रहा है। नहीं, सिंपैथी नहीं चाहिए मेरे को, प्लीज़ नो सिंपैथी। वो सिंपैथी मैंने छोड़ दी और मैंने अपने ऊपर ध्यान दिया, मैंने अपना वज़न कम किया, मैंने अपनी हेल्थ का ध्यान दिया, वो सिंपैथी जाने दो। और ये बाय the way मैंने हेल्थ आपके लिए भी कम किया है, क्योंकि मुझे लंबा जीना है, मुझे आप लोग को और एंटरटेन करना है। अभी इतना वादा है, अभी जो मेरा ये वज़न कम हुआ है इसके बाद अब मैं इनएक्टिव नहीं होने वाला हूँ, अब मैं वो बेवकूफ़ियाँ नहीं करने वाला हूँ जो मैं पहले कर चुका था। एंड आप लोग मुझे देखते रहोगे। थोड़ा सा, थोड़ा सा बस इंतज़ार कर दीजिए बस। I hope you guys love me and I hope आप मुझे सपोर्ट करोगे। देखने आ जाना यार, मेरा मन नहीं कर रहा है आज। चलो मैं तुम्हारे कमेंट्स पढ़ता हूँ नाम के साथ, आ जाओ। सौम्यश्री रंजन मिश्रा, कोई एक एक्सपेक्टेड टाइम दे दो, कितना होगा, ऐसा नाम है। और मैं पढ़ रहा हूँ, मैं आप लोग के कमेंट्स पढ़ रहा हूँ।
भाई शादी कर लो। नहीं भाई, अब तो मुझे प्यार से बहुत डर लगता है, मुझे माफ़ करो भाई, मैं नहीं करूँगा। तुम लोगों को कंटेंट चाहिए या मेरी शादी चाहिए वो डिसाइड कर लो। Siddhant Singh, thank you brother, I love you man. Manisha Das, mummy papa मुस्की कैसे? एकदम बढ़िया है। थोड़ा बीच में टाइम ऐसा था, थोड़ा टेंशन भरा टाइम था, but, uh, it's all good, they are doing healthy, they are fine. And mummy papa के साथ टाइम स्पेंड करने में मुझे बड़ा अच्छा लगता है। इस, इस, इस बुरे वक्त में जो भी, जो भी वक्त गया मेरे साथ, um, मम्मी पापा ही थे साथ में। बहुत, uh, मैं बहुत थैंकफुल टू गॉड, वो है साथ में मेरे, और कुछ नहीं चाहिए मेरे को। Um, मैं आप लोग के सबके कमेंट्स पढ़ रहा हूँ बाय the way, हाँ, ऐसा मत सोचो मैं नहीं पढ़ रहा हूँ, पढ़ रहा हूँ। दिवाली वीडियो, यार दिवाली वीडियो हो तो नहीं पाएगा, मेरे को लगता नहीं है, क्योंकि ये मेरे को डालना है, मेरे को ये सीधा डालना है। आ, भाई इस वीडियो, इसके बाद तुम लोग को मुझे कहाँ देखना है? पैरोडी करो, पूरब इतना किल कर रहा है, पैरोडी देखो ना उसकी पैरोडी भाई, बंदा इतना, उसके साथ मैं ज़रूर कुछ करना चाहूँगा, उसके साथ ज़रूर करना चाहूँगा। उस पूरब से तो मेरी कब से बात चल रही है यार, वो मेरे को कब से बोलता है भैया कुछ करते हैं साथ में, बहुत टैलेंटेड लड़का है वो, लेकिन मैं उसके लिए कुछ बड़ी चीज़ ही लाऊंगा। आ, ठीक है, ACV 159 की एक लाइन पढ़ता हूँ। वी सी डैश, डैश मतलब कैरेक्टर का नाम है, in a video shot by front camera, मतलब ओपन होता है सीन फ्रंट कैमरा से, रील फॉर्मेट में। पहला सीन, एंड एक कैरेक्टर रो रहा है, जोर जोर के फूट फूट के रो रहा है, और वो कैरेक्टर जो रो रहा है उसके पीछे एक दूसरा कैरेक्टर है, उसे समझाने की कोशिश कर रहा है कि रो मत, सब कुछ ठीक हो जाएगा। और वो कहता है नहीं, सब कुछ ठीक नहीं होगा, हम लोग यहाँ पे तेरी वजह से फंसे हैं। बस मैं इससे ज्यादा नहीं पढ़ सकता। हाँ हाँ चलो। आ, आकाश भी है वीडियो में। कौन आकाश? जादू? क्या लगता है तुम लोग को जादू के बिना बनाऊंगा क्या मैं? क्या बोल रहे हो तुम लोग? ट्रेलर आएगा? हाँ आएगा। टीजर या ट्रेलर एक ही चीज डालूंगा मैं, ज्यादा कुछ नहीं डालूंगा, मेरे को ज्यादा मेरे को रिवील करना पसंद नहीं है। आ, अच्छा, आ, मेरे को एक बात बताओ, आए समय मैं सबके नाम लेता हूँ, रुको सबके नाम ले रहा हूँ। भाई भुवन का ढिंडोरा सीजन 2 कब आ रहा है? वो लगा हुआ है भाई, वो लिख रहा है अभी, रुको ना, उसको टाइम दो ना यार। अगर तुमको अच्छी चीज चाहिए बंदे को टाइम तो दो, अभी तो आया सीजन 2।
Where is my 2016 वाला आशु? अच्छा मेरे को एक बात बताओ, do you guys genuinely mean this कि मैं मोटा अच्छा लगता था? यार जब मोटा था तो मेरे को तो सब गाली मारते थे, मोटा है, चिढ़ाते थे। मैं जेन्युइनली पूछ रहा हूँ यार, बताओ तो मेरे को। पढ़ रहा हूँ मैं। 30 पुशअप्स लाइव। मैं मोटा अच्छा लगता था तुम लोग को या अभी अच्छा लग रहा हूँ ज़्यादा? मेरे को समझ ही नहीं आता यार, मेरे को लोगों का समझ ही नहीं आता है। हाँ ये अच्छा कमेंट है भाई, जैसे भी हो अच्छे हो यार। नहीं यार तुम लोग को मालूम है यार, मैं मोटे लोगों के साथ होता है ये तकलीफ यार, सब चिढ़ाते हैं, क्या बात कर रहे हो, कोई नहीं बोलता है उसको जाके यार तुम क्यूट लग रहे हो मोटे। मेरे को तो नहीं बोलते थे लोग। भाई जितनी लाइव वीडियो में रनिंग टाइम है ना उतनी न्यू वीडियो की। चलो डन, 36 मिनट्स, ठीक है, जो वीडियो आएगी 36 मिनट्स की होगी। चलो डन, बस। और बोलो, तुम लोग को और बड़े वीडियोस चाहिए यार, क्या बात कर रहे हो तुम लोग। अच्छा मेरे को एक बात बताओ, ये वीडियो छोड़ूं मैं चैनल पे या इसको अपलोड नहीं करूं? कर देता हूं यार, देख लेना यार वीडियो, दिल से बात की है मैंने। देखो मेरे को एक बात बताओ, पहले अच्छा दिखता था या अभी अच्छा दिखता हूँ? बोल दो तो मैं मोटा हो जाता हूँ वापस, बोल दो भाई। लेकिन तबीयत ख़राब हो गई थी मेरी, मेरे को सच्ची में जेन्युइनली मेरे मम्मी पापा से पूछो, मेरी ऐसी तबीयत ख़राब थी, मेरा फेस इतना ख़राब हो गया था, मेरी ऐसी हालत थी, मतलब क्या बोलूँ मैं भाई लोग। अभी तुम लोग बोल रहे हो मैं अभी अच्छा लग रहा हूँ। हाँ मैं भाई बॉडी चल रही है मेरी यार, मैं बना रहा हूँ बल्किंग। कौन बोला बल्किंग? Sure, चल रहा है बल्किंग, इतना नहीं है अभी अभी क्योंकि ये अपना पंप नहीं है, आ जाएगा पंप है यार, है मेरी यार, मैं कर रहा हूँ मेहनत यार, ये देखो यार पूरा मेहनत चल रही है मेरी, रोज जाता हूँ यार। अच्छा छोड़ो सारा टाइम पास छोड़ो। अ, भाई कॉमेडी पहले जैसे ही करोगे? ऑब्वियसली यार, ये क्या बात है। मेरे को एक बात बताओ, तुम लोग ऐसा क्यों लगता है कि मैं म-, अ, आ, मेरे को मोटा होना ही जरूरी है कॉमेडी करने के लिए? ये क्या है मतलब? तुम लोग मेरे मोटापे पे हंसते थे सालो, मुझे लगता था मैं फनी हूँ। मतलब नहीं, वो तो लोग मुझे बोलते थे मैं इतना नहीं हूँ। मेरे मोटापे पे मतलब people used to laugh not on my jokes but at me. नहीं उल्टा है, क्या बोला मैंने? जो भी है तुम लोग समझे ना।
भाई क्रिएटिन ले रहे हो? हाँ लेता हूँ क्रिएटिन, लेकिन पानी पीना बहुत ज़रूरी है यार, डिहाइड्रेशन हो जाती है, बट, अ, अ, लेता हूँ क्रिएटिन, अच्छी चीज़ है, इतना मैं बता सकता हूँ। अ, भाई लोग यार ये क्या बात हुई यार कि आदमी मोटा होता है तो ही फनी लगता है, तो अक्षय कुमार सर कैसे करते हैं कॉमेडी यार, वो तो किल कर देते हैं, क्या लौंडे लगते हैं वो एकदम ऐसा पतले पतले। हम्म, तुम लोग टेंशन मत करो, ठीक है। ये जो भी तुम लोग देख रहे हो ना, ये ठीक है, ये फोटोज़ वोटोज़ के लिए ठीक है, ये स्वैग वैग स्टाइल के लिए ठीक है, कॉमेडी मेरी वही रहेगी, छिछोरापन वही रहेगा, तुम लोग को देख लेना। हेयर फॉल होता है क्या भाई? ऑब्वियसली होता है यार, उम्र हो रही है, कैसे नहीं होगा, हेयर फॉल तो होगा ही। अ, आपके लव लाइफ के बारे में बताओ। बताया यार, अगर तुम ये लाइव स्टार्ट से देखोगे तो तुमको रियलाइज़ होगा क्या क्या हुआ मेरे साथ। छोड़ो यार, मैं एक ही चीज़ बोलता हूँ, ये आपके और मेरे बीच की बात है, ठीक है। मेरे साथ जो कुछ भी हुआ, ठीक है, वो मैं, मैं उससे अपना, मैं जिम्मेदार मानता हूँ खुद को। वो मेरी बेवकूफ़ी थी, मुझे इंसान की परख होनी चाहिए थी, ठीक है। एंड मैं वो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता हूँ। भगवान सबका भला करे। आ, हम लोग ऐसे है ही नहीं लोग। मेरे माँ बाप ने मेरे को कभी ये नहीं सिखाया कि भाई किसी के लिए बुरा चाहो, किसी को रोको, क्योंकि, आ, वो भी किसी के बच्चे हैं, ठीक है, वो भी, उनकी भी ज़िंदगी है। किसी के लिए बद्दुआ नहीं देने का, किसी के लिए नहीं, लेकिन अपने लिए स्टैंड ज़रूर ले सकता हूँ मैं, मैं अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट ले सकता हूँ। एंड ले लिया मैंने यार, ले लिया। एक ऐसा भी वक्त था दोस्तों जब मुझे लगा था यार, आ, मैं शायद क्विट कर दूँ, मैं छोड़ के चले जाऊँ वापस, मैं सब कुछ क्विट करके वापस चले जाऊँ, डैड के साथ बैठ जाऊँ, कुछ और फील्ड में निकल जाऊँ। मैं बंद करने वाला था सब, ऐसे भी दिन थे। और मैं एक दिन था ऑलमोस्ट मैं आने वाला था अनाउंस करने के लिए, बट फिर ऐसा था, मैंने बोला कि यार मैं अनाउंस करूँगा और फिर मेरा वापस मन किया वापस आने का, तो लोग बोलेंगे तो ये तो, अ, पागल बना रहा है, ये बस, अ, अटेंशन चाहता है। तो एक, एक हफ्ते के लिए मेरे दिमाग में ये आया कि मैं छोड़ देता हूँ। मैंने हार मान ली थी, हार मान ली थी। और, अ, बहुत सही बात है ये, आपको बताऊँ, मैंने हार मान ली थी। मैं अपने ऑफिस गया था इधर एंड वहाँ पे एक न्यू सिक्योरिटी वाले भैया आए थे। अ, मैं कार से उतरा एंड, अ, अ, वो सिक्योरिटी वाले भैया उठे और वो मेरे को बोलते हैं, अ, ashish सर यार आपकी वीडियो कब आ रही है यार, मैं बहुत मिस करता हूँ मैं आपको। एंड, uh, आई ये देखो, आई स्वेयर टू गॉड, मैं, मेरे को बहुत अच्छा लगा यार वो। um, मुझे बहुत खुशी हुई जब उस बंदे ने बोला। एंड, uh, मैंने उसी दिन डिसाइड कर लिया कि मैं क्विट नहीं करने वाला हूँ, मैं, मैं, मैं नहीं क्विट करने वाला हूँ। uh, उस वॉचमैन वाले भैया की वजह से thank you so much to him. और, uh, एक मिनट, हाँ, तो बहुत अच्छा था एंड उस दिन की वजह से मैंने सोचा नहीं, मैं ऐसा कोई स्टूपिडिटी नहीं करने वाला हूँ। अ, मैं आप लोग को बहुत मिस करता हूँ, उस टाइम भी मिस कर रहा था। मैं सोचा नहीं भाई अब तो अपन मेहनत करेंगे। तो भाई लोग प्लीज़ जब भी वीडियो आएगा मुझे प्लीज़ सपोर्ट करना। मैंने अपनी मेहनत की है, मुझे और कुछ नहीं चाहिए आप लोगों से यार, कुछ भी नहीं चाहिए। वीडियो देख लेना यार, जिस दिन आएगा देख लेना, आप लोग के लिए बना है। एक एक दिन हमने आप लोगों के लिए अ, मेहनत की है। एंड I hope आप सपोर्ट करोगे। बहुत अच्छा लगा आप लोगों से बात करके मुझे। अ, चलो अभी मुझे वापस जाना है काम करने, बहुत सारा काम है। एंड थैंक यू। इस प्रोजेक्ट के बाद बिल्कुल वीडियो वीडियो आएगी। क्या चाहिए आप लोगों को, क्या करूँ मैं इस प्रोजेक्ट के बाद? किधर किधर देखना चाहते हो आप मेरे को? ओटीटी या किधर और? बोलो तो मेहनत करता हूँ, सपोर्ट करोगे तो ज़रूर जाऊँगा, क्यों नहीं जाऊँगा। या मेरा एक ही रूल है, जनता को अगर आपको प्यार देना है या जो भी चाहिए जनता को सपोर्ट, जो जनता को कंटेंट अच्छा दो, चीज़ अच्छी दो जनता को। ये चौड़ में मत रहो कि मैं हूँ तो है, आएंगे आएंगे मेरे फैंस, मेरा ये, ऐसा कुछ नहीं होता है। आप फैंस तभी बनाते हो जब आप चीज़ अच्छी बनाते हो एंड पब्लिक से प्यार करते हो, पब्लिक को फॉर ग्रांटेड नहीं लेते हो। और अ, करूँगा कुछ ना कुछ यार। अगर आपको मुझे किधर देखना है तो मुझे बताओ। I will OTP नहीं कह रहा हूँ मैं, ओटीटी कहा मैंने, ओटीपी तो बन जाएगा, OTP three, OTT, OTT या movies is what I am trying to ask. Singham again trailer hosting नहीं यार, मेरी रोहित सर से अभी बात हुई थी, रोहित सर को भी मालूम है मैं लगा हुआ हूँ इस काम में, नहीं तो हमेशा मुझे ही याद करते। एक बड़ा सा इवेंट है कल, बहुत मज़ा आएगा। क्रेजी ट्रेलर है भाई लोग, crazy. I don't know, wherever you want to see I will be there. और बहुत क्रेजी टॉपिक, जो भी होएगा ओटीटी या मूवी में, जो भी इसके बाद देखते हैं कहाँ जाती है लाइफ, जो भी करूँगा कुछ अलग ही करूँगा, कुछ अलग ही करूँगा फॉर Sure, फॉर Sure. और आप लोगों के लिए बनाऊँगा। ये मेरी जो जनता इधर बैठी है ना, वो आ जाए देखने मुझे, और कुछ नहीं चाहिए भाई लोग, मुझे और कुछ नहीं चाहिए ज़िंदगी में। आप लोग आ जाओ देखने बस।
मतलब आप लोग को मालूम है वो जो भी मैं चीज़ करूँगा ना उसमें आप लोग को मेरा तड़का दिखेगा, जिस चीज़ ने मुझे मैं बनाया है। बजट ऑफ न्यू वीडियो, ओहो हो भाई लोग, तुम लोग को आइडिया भी नहीं है। ये जो तुम लोग रील्स देख रहे हो ना, पनीर पोस्टिंग जो चलती है ना इंस्टाग्राम पे, सारा पैसा कहाँ जा रहा है, कहाँ जा रहा है दोस्तों? सारा पैसा जा रहा है इसमें, हेरा फेरी चल रही है पैसों की। बैंड बज गई है, बैंड। बहुत महंगा है बॉम्बे भाई लोग, बहुत महंगा है। उल्हासनगर बहुत अच्छा था यार, मोबाइल से ही शूट करना बेस्ट है। अ, चलो भाई लोग, मैं, अ, अभी निकलता हूँ। मेरी प्लीज़ रिक्वेस्ट है, जब भी वीडियो आए प्लीज़ सपोर्ट कर देना। ओके, आई होप आप लोग सपोर्ट करोगे। एंड I know मैंने इतना, इतने टाइम से ऑलमोस्ट 10 साल होने को आया है मुझे आप लोग को एंटरटेन करते हुए। मुझे मालूम है लास्ट एक साल से, डेढ़ साल से मैं गायब हूँ, लास्ट अप्रैल 2023 से। I am really very sorry, I am sorry. Life में कुछ पर्सनल प्रॉब्लम हो गई थी एंड मैं वापस ऐसी स्टूपिडिटी नहीं करूँगा। एंड उस पर्सनल प्रॉब्लम से और आप लोगों की बातें सुन के हमने ये बनाया है, इसके लिए मुझे सपोर्ट कर देना। This is for you guys. I dedicate this project to every ACV out there. This project is you. ये बना ही आपकी वजह से, ऐसा समझो। आपके कमेंट्स, आपकी गालियाँ, आपके प्यार, सबका एक बॉल, एक मिक्सचर है जो इस प्रोजेक्ट में है। ओके, सपोर्ट कर लेना भाई लोग, मुझे कुछ नहीं चाहिए। देख लेना यार, अपने दोस्तों के साथ देखना, रात को पार्टी के बाद देखना, जब भी देखना है देखना, बट देखना ज़रूर। अच्छा लगे बुरा लगे बोल देना मुझे, लेकिन देखना, ठीक है? प्लीज़ मुझे सपोर्ट करना। लव यू। चलो आई गो नाउ. मैं इसे चैनल पे रखता हूँ।